एक मुलाकात कारिक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है वित्रों एक बार पुना हम आपके सम्मोख हैं एक नए महमान के साथ आप जानते हैं कि अलग-अलग क्षेत्र से हमारे साथ एक मुलाकात में अतिती पधारते हैं आज मीडिया जगत के क्षेत्र से एक बहुत ही नामचीन हस्ते जो मीडिया की लगातार सेवा करते आ रहे हैं, समाज की सेवा करते आ रहे हैं और मीडिया जगत में ही नहीं बलकि भारत वर्ष में जिनका नाम बड़ी ही सम्मान से लिया जाता है वे आतिती आज हमारे साथ हैं आप हैं डॉक्टर गुलाब कोठारी जी जो लेखक भी हैं पत्रकार भी हैं और राजिस्थान पत्रिका के प्रधान सम्पादक हैं आपने दो दर्जन से भी जादा किताबें लिखी हुई हैं कई विश्विध्यालियों ने आपको डॉक्टरेट की मानद उपाधी से सम्मानित किया हैं और आप वेद विज्ञान के मनिशी हैं ऐसी महान विभूती आज हमारे साथ है तो आईए उनका अभी नंदन करते हैं औ एक तो ये कि अब वैवाहिक जो सम्मध है थोड़ी से टूट रहे हैं बिखर रहे हैं ये एक स्थिती बन रही है दूसरी स्थिती ये बन रही है कि जैसे आपने कहा कि एक पत्नी के साथ जो एक सम्मध है कई ऐसे भी देखे गया है मनिशी जिन्होंने विवाह नहीं किया जो ब्रह्मचरी व्रत में रहे फिर भी उन्होंने अपनी देवत्व को दिव्यता को प्राप्त किया और समाज के लिए बहुच कुछ किया तो इन दूनों विश्यों पे आपकी राय क्या है फिर एक चीज तो प्राप्द है नेरे गुरु जी मुझे कहते थी कोई भी गुरु है उसका पहला काम क्या है वो रुद्धा कुछ को डूनता है शिष्य गुरु को कभी नही डूनता जान नहीं तो गूनता है इस दरती पे कि मेरा शिष्य कौन बन सकता है क्योंकि उसको जिशी रिण से मुक्त होना है वो अपने ज्ञान को साथ दे ले जाना चारता. नमब एक, नमब दो, वो शिश्य को उतना ही सिखाएगा जो उसका गुरू उसको गुरू उसको देरा है. गुरु ने का ये नहीं सिखाना, तो आगे नहीं दे सकता, शिष्टे दस सवाल पूछेगा, कि मुझे ये बताओ, बताओ, मुझे आगया नहीं है, अब देखे, फरक कहा है, हम गुरु को समझते भी नहीं है, हम आचारे देवभव है, देवता सुक्ष्म होता है, नाक से द अहां तक सीख किया है, A, B, Z, D, E, F, तो मुझे उसको जी से उसको सिखाना शुरू करना पड़ेगा, अगर वापत ऐसे शुरू करेगा तो F तक तो उसका मन ही नहीं लगागा पड़ाई में, अब मैं उसी सवाल पर आ रहा हूं कि क्यों पड़ाई में मन नहीं लग रहा ह है, कि वह वहां तक पिछले जनम में सीख चुका, गुरू उसको यह समझना पड़ेगा, कि यहां तक सीखा हुआ है, उसके आत्मा को पड़ता है, उसके आगे सिखाना शुरू करता है, और फिर उसकी पातर तक क्या गहरन नहीं करेगी, वह वहां से इशरा आ रहा है, गु पिज के संग्राक हैं, इसको हम यू समझेंगे, तो वह वहन कर रहे हैं और वपन करते हैं, क्याकिन बीज को नहीं बना सकते है माबाप, हम कोई भी समझना पड़ेगा, तो इसी तरह गुरू ज्यान को नहीं देता, वह अपने गुरू से लेकर देता है, या अपने तो उसी तरह से गुरू की भी वह पीडिया एक दूसर को देती आपको मिलती है, तो मेरे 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 सातों पीडिया मिल की मुझे दे रही है, वह अंस से मेरे को उस्तूत सारा लग रहा है, अपने इसको उस रूप में देखेंगे, आज जो हो पनर्त् हो लहारा है। कि अज शिक्षा में missh UK के लोगों को समझा है। मावाप इस बाट से बहुत खूश है। एक मेरी गर मेरे लडगे लड़की बहाबर है। सबचिते हैं जो मैं लड़के को नहीं सिखा रहा ह। Television Att über çek लंखे बराबरी कारत आउसर का है, सुविदाओं का है, सम्मान का है. यहां तक बराबरी समझ में आती है. पर लड़की को चीज घर में जाना है और जो जिन्दगी जीनी है, मैं उनको कुछ इखा कि नहीं बेज रहा हूं. इसके परों से बेज रहा हूं. उसको उचेतर साल और पच हमारी जो आज की मा है, जीरो है. पहली बात तो. उसको प्रकरती से कोई लेना देना नहीं है, तो वो जेविक संतानी ही पैदा कर रही है. जैसे अब मैंने का अगर वो शेर का जीव आया तो शेर का ही समाज में छोड़ दिया उसने. उसको ठीकर नहीं आया. नमबर एक. न जाते हैं, फिर कोई दूसरे गूर्प को देखो, कीजरे को देखो. अची साल की लड़की को ये चेहरे पे आपको ये भाव नहीं दिखेगा, कि वो अपनी उमर की किसी लड़की से बात करके जा रही है. इसको समझना कभी है. और मैं उस लड़के को समझ में आया है, क्या मेरी उमर की कोई सुन्दर कन्या से में भी बात कर रहा हूं. तो अब आप जो सवाल का, अब आप अपने सवाल को यहां लाइए, उनहीं को तो आप ठीक करने की कोशित कर रहे हो, पहले उनमें वो मैन हुट और वोमन हुट को वापर डालना पड़ेगा. भाई, हम जेविक जेविक शेडीर रहे हैं, तो इतो प्रशू है, चरीर तो चेतना थोड़ी अपनी खुद की, उतना ही तो शेडीर रहे है मेरा, इस पड़ाई ने यह किया सबसे बड़ा नुक्तान, जेविक आत्मा मर गई, आत्मा पड़ाई में ही नहीं, तो फिर पेट भरने के लिए मे जिनकी के पचीश साल पेट भरना सीखने के लिए खरच कर रहा हूं, इसका जवाब द्या मेरे को, इसको हम मानव कहेंगे, इस स्रेष्ट धर्ति का स्रेष्ट प्रानी है, जो अपना पेट भरने के लिए पचीश साल लगा रहा है, कैसे बरेगा, और उसके बाद बागी नमाज में जीना नहीं आता, लोगों के साथ रहना नहीं आता, इश्वर के तरफ उसमें आस्ता नहीं रह जाती है, तो फिर मानवता कहा रही है, तो ये सारी हिंसा जो आज दिख रही है, वो सारी उसके का रही है, वो मन को समझता ही नहीं है, कि मैं मन की इच्छाओं को प क्या syllabus में भी ऐसी चीज़ें को ठारी जी आपको लगते हैं कि ये शामिल कर दे जाए ताकि वो संस्कार जो आप कह रहे हैं कि हाँ मानोता के बीच निए राष्टा है मैं तो कहा कि मैंलाओं के लिए तीन चार डिगरी को लिए एक मत खो लिए और जितना नुक्सान हो गया मैं कहता हूं उसके दीरे दीरे भरपाई करने का प्रयाश करते रहें जो हम कर रहें लेकिन जहासा प्रयाश इस बात का करें कि आगे इसा नुक्सान नहीं हो आप यू समझे तो मैं आने वाली दो तीन पीडियों को तो कम से बादा दो पीडि के बाद जो आएगा ऐसा आएगा कि मुझे उसके लिए काम नहीं करना पड़े है तो तो मेरी जो नई एजुकेशन है नई जो फ्रसल होगी वो इस वर कास्ता लेके इनसान बनते होई आएगी तो खुदी शांती के साथ आएगा हम अभ्यूद्य के पीछे बाग रहे हैं निश्रेश की को बाती नहीं करता है हमारी शिक्षा की सब से बड़े कमजोरी क्या है वो दिमाग पे जोर देता है तो चार चीज है मेरे पास शरीर, मन, बुद्धी, आत्मा मतलब क्या हुआ जितने जादा आप पढ़ेंगे तो आप शरीर और गुद्धी तो बहुत भारी हो गए आत्मा और मन चुनने होते चले जाए तो आप असंतुरित होगे, इंबेलेंस परसनल्टी पैदा कर रहे हैं हमारी वहां से चलो बिलकर मेरी इंबेलेंस, सोशिल इं कर दो आप इंबेलेंस रूख जाना चाहिए, फिर में आगे के परयास के साथ जोड़ू। जब तक यह सोशिल इंबेलेंस रहेगा, मेरी परयास की काम नहीं आएंगे, अब आप समझो मेरी बागब, यहां आपके उत्रिया है, हम जो काम कर रहे हैं, उसम इंबेलेंस परस पता है कि रभ्मा जी ने मेरे अंदर क्या देखा, और क्यों मेरे उपरित्री करपा करी। मेंने आप पात्रता देखी, वो कटोरी भी इतना नहीं डाल सकते हैं, बाहर निकल जाएगा, गलास में भी नहीं डाल सकते हैं, बाल्टी भी छोटी है, तलाप चोहिए, सागर चो जाएगा, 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 जाए को त्यार करें, बंगों को त्यार करें, इश्वर में आस्ता पेदा करने का रास्ता खोजें, लेकिन चुर्वात भाई से करने पहले है। फाउंडेशन पेली चीज़ है मेरे लिए, अगर नहीं अच्छे नहीं है तो आप मकान किता भी बड़िया लाओ, आर्शिटेक लाओ, कुछ भी करो। या हर इक यूनिवर्सिटी के लिए, स्कूल्स, कॉलेजिस के लिए बहुत आपश्यक हो गया है। बात तो सब यह कर रहे है। पर बूली चिक्षा पत्तों पे पानी छेटेने जैसे काम कर रही है। हमारा सवाल तो है कि नीव मजबूत कैसे हो। हमारा सब काम चूट जाना चाहिए पहले एक ध्यान होई जाए। हमको इक ही पॉइंट पे करना चाहिए। हमारी शक्ती बढ़ जाएगी तो रजल्ट भी विखर जाएंगे। हमारा तो सोच आज भी है कि हमें सारा जोर ही किजे कर रहा है। रजल्ट उसमेंचे निकलेंगे। रुजहान कैसे पैदा की जाए। आज जैसे आपने शिरुवात में कहा था कि व्यक्ति पैसे के पीछे भागा जा रहा है। मान, शान, दौलत, शोरत ये चीजें आज ज्यादा मायने रख रहे हैं। वो अध्यात्म जो एक बीज है जिस मूल की और आप ध्यान दिला रहे हैं। उस मूल की और उस आध्यात्म जीवन मूले की और व्यक्ति का ध्यान कही न कहीं कम है। रुझहान कैसे पैदा की जाए ये भी एक बड़ा प्रशन है। रुछान एक ही कारण होता हुटे spilled होता है। उसका स्वार्त के जिद्ध होता है। जहां उसको लगता है कि यहां मेरा स्वार्त sitt्ध होगा, जहां उसका रुझधान हो जायगा। प्रस्ट भी हुआ क्या है कि हमने शिक्षिया के माद्यम से उसका रुजान पैसे से जोड़ दिया, भोतिक बादी बना दिया उसके. और पैसा केवल शरीर के काम आ सकता और कई काम ही नहीं आता. तो उसकी जिंद्गी इस मेट्रिलिस्टिक वर्ल से जोड़ गई. और वही उसको दिखाई दे रहा है. मेरा तीन चोथा हिस्सा जो अद्रश्य है, मन, बुद्धी और आत्मा, उसको दिखते हैं जी. तो उसको उस रुजान में लाने के लिए यही काज़ टूवे सिस्टम हुआ. एक तरफ नई मास को ठेंड करेंगे, उससे तरफ पुरानी मा को उस अभ्यास में वापस डालेंगे. अब आप ने कहा कि नई जो शादी की परिवाश्य हैं बदली, उसका कारण यह सिक्षा है. वो जो मैं भी आप से कर रहा था समानता. समानता ने क्या किया? लड़का तो बिलकुल नहीं बदला. हब आप को मैं छोटी जी इसके समर लो. पढ़ लिया, नोकरी कर ली, ब्यापारी बन गया, कुछ भी बन गया. लड़के ने अपने आपको कहीं नहीं बदला. वो लड़का ही है. लड़कों ने अपने आपके बदल लिया, यहां हम इस पढ़ाई ने बदलाया, इस एक्विलिटी के इस लड़ाई ने बदलाया, अब वो लड़कों की नकल करने लगे, लड़कों जैसे जीना उसका सपना बन गया, अपने एक उसी बात पर जिस पर आप काम कर रहे हैं आज लड़कों की जैसे बनने लगे, माबापने तो इसको लड़की बनाया नि, जो लड़की के गुह हैं, भाने भी नहीं सिकाएं, आथ को जो जो पाट्टे उमें जा रहे हैं, सभ आ रहे हैं, तो लड़कों जैसे जीना लगे, उसके पास जो मां के पास, मम्ता, दया, करुन पुर्ष्क काश्रीत प्रुट सर्व डूर्स होता है। वो बुध्धीय प्रदान होता है। उसलिए जल betri surya से आती है। इसिल्ए माध्यूरी माधूरी है , जल्टूरी शीतन लगती हें। इसका कारण यह है, दो कारण नहीं है, तो आपकी बुद्धी जैसे जैसे बड़ेगी आजमी गरम होते चला जाएगा, जान का इंकार सबसे बड़ा का इंकार माना जाता है, यह समझने आप, तो इसलिए तो मैंने का रुस्त्री के साथ शादी होने के बाद अब उसको चिट काओ पढ़ना पड़ता है, तो यहां क्या हो रहा है, जिए वो लड़की खुद, लड़के जैसे जीने लगेगी, शादी के बाद वो घर में लड़के के साथ जा रही है, ठीक है? शुरुआत के पांट-चार साल तो बहुत आराम से करते हैं क्योंकि उस वक्त ध्यान शरी कर ज्यान हो, जैसे जीसे वो कम होगा वो बुर्द्य-प्रसाण जीवन हो जाएगा उनका, मन को डोनों नहीं समझते, समझें, मन incur नहीं समझने का एक कारण तो यह हुआ, नहीं सोसाइटी में, कूरी एस् नछीन सोसाइटी में, शादी के बाद दोनों एक नहीं हो, हमार यहां शादिकार्त है, तामे दोने समाई, दोने मिलके एक हो जाएंगे. शरीर बले दो रहे हैं, मन तो एक हो गया, अत्मा एक हो गई. नहीं जो पड़े लिखी है, वो एक नहीं होती. तो शादिका हुन. इसलिए शाहिए बिखराव वाली बात जो हम लोग कहा रहे हैं. उस और शरीर की जरुद खत्म, जो भी आकर सेंटर वो भी खत्म होगे, दो चार साल में खत्म हो गया. अब लड़ाई देगी बुद्धी की. दोनों की पैचान की लड़ाई हो गई वहां, शुरूर. लड़ कहता, मैं अपनी पैचान छोड़ने को त्यार नहीं हूँ. वो कहत अब इस बात को. वो इतना स्ट्रॉंग हो गया है, सेंटिमेट, कि आदमी को छोड़नाम से बुरा लगी नहीं रहा है. उसको हम भी हूँ समझें, क्योंकि उसकी ट्रेनिंग में वो भावनात्मक जो गया हानी चाहिए, वो नहीं आपाई, नहीं आई नहीं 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 नह वो फट जड़के से मुका मिला कोईसा हम तयार है, जड़के को तो कुछी जोड नहीं आता है, उसको वो छोड़के वापस अपने गर नहीं जा पा रही है, दान दगना इस बात को. उसको बीच में अटगना पुलेगा, उसको भाई-बाभी भी नहीं रखेगा, उसको कोई सीमा नहीं है, यह आपको मैं बठाते है, जिंदगी में आज, सबसे अधिक कोई तकलिष में तो महिला ही है, और वो पड़ी लिए महिला सबसे ज़्यादा है, पूरी विक्षित जो सम्भा सोसाइटी है, डवलब कंट्रीज की जो महिला है, सबसे ज़्यादा दुखि यह मैं आपको सही करा हूँ, वो की नहीं है ना, ठीक है तेरी मर्जी है तो सो जाएगी, वो बजन में चली जाएगी, सच्छंग में जागे बढ़ जाएगी, बूल जाएगी का आज में रोटी नहीं खाई, आप इसको समझना, लेकिन उस आस्था के सोत्र से वो ऐसी स्ट्रेंड होड नहीं है, जो हमारे जो मात्र भाव है, शाजेवी सर्भूते के मात्र पेहन संतिता, नमस्ता से, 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 इतना दूर हम मात्र भाव को देख रहे हैं, और उसको देख रहे हैं हम, उस तो फ्रिज में रखेंगे, तो रखें आप उसक对 कर दो पेड्ड नहीं बनेतियों में आजी जब गृठ्री न जीने को पेड्ड नहीं त्यार नाही आपकू जे मिली। जमीन चटकते हो प्रस आया, खुशू आया उसमें। गुठली तो कब की मर गई कहां से आया। वो गुठली उसमें काम कर रही है, पेड में। यह हम गुठली के प्राण काम कर रही ह्यां, भी बोलते हैं। बड़ी सुक्षमता। और इस प्रान कानाम है मात्र देव भवाँ। जय-जय-जय म आज को ठारी जी, आप मात्री शक्ती दादी जान की जी से मिले, कैसा रहा आपका मिलन दादी जान की जी से जो आप अपनों ने? बहुत बढ़िया रहा, मैं तो पहली बार मिला हूँ, हाला कि इनको सुना मेने, मैल बार्न में जब ये गई थी, विस संसद में, तो मैं भी पार्लेमेंट वर्ले लिजिन में वही था, मेरा भी पेरी भी एक स्पीच थी, लेकिन मैंने वहां सुना था, इनकी पहले में को अपने आप को ये गेर अप करने में लगें कि किस रूप में वो मेरे सामने आना चाहरी है, वो कुछन कुछ सुंग रही है, मेरे को टोल रही है, उसको यू समझी बात को, कि इसमें पातरता क्या है, मुझे इससे क्या बात करना है, क्या नहीं करना है, उसको मुझे लग पर उनको ये भरोसा तो हुआ कि बात करने लाएगे। और जो फिर क्रम चला, तब उन्होंने मुझे लगा कि शरीर के बार जाकर मेरे से सारी बात करे। कुल चालीष मिनत का हमारा एक वात समझे आदन परदान था। ये बहुत खुछ थी, कियार मेरा姐 है। आए मी ब्रदरर ड़े। वननर्फुल ये मेरा बाहर रूजा की है। काहिसी आएग मेरा भाईया आइ है। तुम भागो याजे, मेरे लिला के इसके लिए अंगुठी लेगा और वो करो, वो सब चीजे एक जगे थी, फिर भी, एक बात जरूर हुना कही, के हमको, हम इसे ध्यान रखना है, कि बाबा हमारे साथ, इसको बूलना नहीं है, कहीं भी जाओ, इस परकाश को ले जाना है, य कैसे निकल गया, और लग रहा है कि अभी भी हम इस सुंदर आध्यात्म की गहन बातों को सुनते रहें, हमारी दर्शक भी बहुत लाभानमित हुए है, और साथ ही इस पर गहनता से विचार अवश्य करेंगे, क्योंकि ये जो बात आपने कही है, निव की बात कही है, पते क बात कही है, और सच मुच ये जीवन में आ जाता है, तो समपूर्ण समाज सबका जीवन परिवर्ट भी थर जाएगा, आप यहाँ आए, मैं तो यह भी समझ रहा हूं साब, आप हमारी कुछ मदद कर सकते हैं, आप क्यों मानों, क्यों मैंने भी भी कहा था, हमको कुछ ऐसे स्कॉलर्स दे दे, दो, तीन, वो हमको दर्जनों में नहीं चाहिए, दो, तीन, चार भी हों, जो हमारे की स्वेधा अधियन में, इंटरपेटिशन में, हमारे साथ जूड़ जाएं, तो वो लाब, आपकी पूरी यूनिवर्श्टी को, और सभी ब्रमकुमारियों के मारफ आगे पहुंचा है, जी, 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 बिल्कुल, आपने युदि ये शुब इच्छा रखी है, तो जरूर ये कारे भी जरूर होगा, हमको क्या चाहिए, हमको भी किजिसे कुछ नहीं लेना है, सब कुछनों लोगों का अशिरवाद मिल रहा है बहुत, बिल्कुल, बिल्कु आपके सब काम नहीं है, आपके पूरे संगठन के लिए, खुब मन्स है, और मेरे के लिए कभी भी कोई काम आपको दिखे तो मैं आपके साथ तयार बिलूँ, जी, बहुत-बहुत शुक्रिया, आपका, आप यहां आए, आपने सुन्दर अनुभा रखे, आपका बहुत- गहन और गूड़ चर्चर रही है, आध्यात्म के विशय में भी, साथ ही नारी शक्ती के विशय में भी, कैसे एक नारी हमें गड़ती है, मा के रूप में, पत्नी के रूप में, साथी के रूप में, सच मुच यहनी देखा जाए, तो आध्यात्म की ओर जब हम बढ़ते है तो जीवन में एक निखार सा आना शुरू हो जाता है, या हमारी चिंतन में एक परिवर्तन आना शुरू हो जाता है, कई चीज को हम बहुत ही स्थूल रूप में मोटी तौर पे देखते हैं, लेकिन उसकी पीछे जो सुक्षमता है, वो तब समझ में आती है, जब हम अध्या हम जो देख रहे हैं, उसमें भी परिवर्तन तभी आप आएगा लगता है, जब इस आध्यात्मिक सुक्षमतत्व को हम समझेंगे और अपने जीवन का अंग बनाएंगे, तो क्यों ना इस सुक्षमता की और अपने जीवन को आगे बढ़ाएं, अब तक तो जीवन में हम आए हैं, बहुत सारी चीज़ों को हमने देखा, जाना, समझा है, क्यों ना अध्यात्म तत्व को भी हम समझने की कोशिस करें, इस से अपने जीवन का श्रिंगार करें, तो सच मुझ जीवन आलोकित हो जाएगा, और ना केवल हमारी जीवन में परिवर्तन आएगा, बलकि समाज में भी हम संपूर्ण परिवर्तन को लाप आएंगे, तो हम सब मिलके अध्यात्म की ओर बढ़ें, जीवन को संसार को स्रेश्ट और सुखत बनाएं, इस शुप कामना के साथ, आज के लिए देजे इजाज़त, नमस्कार